Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा आज आपके लिए लाई हूं आपकी antra बुक का नया chapter. Chapter का नाम है khanabadosh और लिखित है ओम प्रकाश वाल्मीकि जी द्वारा। सबसे पहले इस, इस वर्ड का मतलब समझते हैं, khanabadosh. khanabadosh यानी कि खाने की तलाश में एक जगह से दूसरी जगह अपना, जैसे कहीं पहले के समय में क्या हुआ करता था, ये अभी भी होते हैं, कहीं पे जहाँ अच्छा खाद्यान्न सब चीज़ें होती थी वो लोग वहाँ पर बैठ के डार, अपना डेरा डालते थे। जब तक वहाँ चीज़ें उनको अच्छी तरह से पर्याप्त होती थी लोगों को, वो वहाँ रहते थे। फिर जब ख़त्म हो जाती थी तो वहाँ से चल के फिर दूसरी जगह जाते थे जहाँ पर उनको फिर से खाने पीने के लिए अच्छी चीज़ें मिलती थी, अपने जीवन यापन के लिए चीज़ें मिलती थी, जगह सही होती थी, तो वो वहाँ पे अपना डेरा डाल लेते थे। महीना, डेढ़ महीना, दो महीना, जिस हिसाब से उनका होता था वो रखते थे। ऐसे ही लोगों के नाम पे पड़ा khanabadosh. तो अब इस पार्ट में इसका क्या मतलब है? इस पार्ट में एक जो है ना मजदूरों मजदूरों के ऊपर जो शोषण होता है उसकी जो है एक रूप प्रस्तुत किया गया है हमारे सामने, सुकिया और उसकी पत्नी मानो के रूप में। किस तरीके से वो लोग मेहनत करते हैं, काम कमाते खाते हैं, लेकिन जब उनका शोषण शुरू होता है तो उस शोषण को बर्दाश्त नहीं करते, फिर वहां का काम छोड़कर वो दूसरी जगह चले जाते हैं कार्य करने। इसीलिए यहाँ पर khanabadosh दिया गया। इस पाठ का नाम khanabadosh रखा गया है, लेकिन इसमें मजदूरों और जो क्या कहते हैं वर्ग, मेहनतकश वर्ग होता है, उस पर हो रहे शोषण की बस एक छोटी सी बानगी हमारे सामने प्रस्तुत की गई है कि वो लोग किस तरीके से शोषण का शिकार होते हैं। चलिए पढ़ते हैं ये chapter. इस सामाजिक समस्या प्रधान कहानी के माध्यम से लेखक ने मेहनत मजदूरी करके किसी तरह गुजर बसर कर रहे मजदूर वर्ग के शोषण, यातना तथा समाज की जातिवादी मानसिकता का चित्रण किया है। मजदूर वर्ग मेहनत कर इज्जत से जीना चाहता है, पर उच्च वर्ग, ताकतवर वर्ग ऐसा नहीं होने देता। मतलब वो मेहनत करना चाहते हैं और इज्जत के साथ रहना चाहते हैं, मजदूर जो मेहनत कश वर्ग होता है। लेकिन जो ताकतवर वर्ग होता है वो उन्हें ऐसा नहीं करने देना चाहता, उनका शोषण तो करता है, साथ में उनकी इज्जत का भी हनन करता है। चलिए आप पाठ को शुरू करते हैं। सुकिया और उसकी पत्नी कमाने खाने की इच्छा से गांव देहात छोड़कर शहर आए थे। ये असगर ठेकेदार के भट्टे पर ईंट पाथने का काम करते थे। तो अब क्या सुकिया और उसकी पत्नी है, काम कमाना अच्छा चाहते हैं इसलिए वो शहर आए। और कहाँ काम कर रहे हैं? असगर ठेकेदार है, उसका ईंट का भट्टा है जहाँ ईंटें बनती हैं, वहां पर ईंटें पाथने का काम कर रहे हैं। मतलब ईंटों को सांचे में डाल के अलग अलग रखा जाता है, बाद में उसे जो है भट्टे में रखा जाता है। तो वो वहां ईंटें पाथने का काम यानी ईंटें बनाने का काम करते थे।
भट्टे पर मोरी का काम सबसे खतरनाक था। ईंटें पकाने के लिए कोयला, बुरादा, लकड़ी और गन्ने की बाली को मोरियों के अंदर डाला हो, डालना होता था। तो अब क्या ईंटें पातने का काम इन लोग उस पातने के बाद फिर क्या होता था, उन्हें जब हल्की सूख, जब वो सूख जाती थी तो उन्हें भट्टे में पकाने के लिए डाला जाता था। तो वो भट्टा जो जलता था वो जलाना सबसे खतरनाक काम होता था, तो इसलिए इन लोग पातने के कार्य में थे। छोटी सी असावधानी मौत का कारण बन सकती थी और उस मोरी में अगर जरा सी असावधानी करी तो तुरंत ही मौत के कगार पे आके खड़े हो जाएंगे। भट्टा मजदूरों को दड़बे नुमा छोटी छोटी झोपड़ियों में रहना पड़ता था। अब ठेकेदार जहां काम करा रहा है वहीं पर छोटे छोटे घर बना देता था उनको रहने के लिए, और छोटे छोटे दड़बे यानी कि बहुत ही छोटे घर होते थे और उनमें उनको रहना पड़ता था। संध्या के समय दिन भर के थके हारे मजदूर रात को दड़बों में घुस जाते थे। सांप और बिच्छू का डर लगा रहता था तथा वातावरण में जंगल सा सन्नाटा छा जाया करता था। अब भट्टे कहाँ होते हैं? सन्नाटे में होते हैं। अब वो सन्नाटा जंगल में सांप बिच्छू भी आ जाए उन घरों में, ऐसे घर होते थे, और दूसरा बाहर एकदम सन्नाटा, जैसे जंगल में सन्नाटा होता था वैसा सन्नाटा होता था। मानो भट्टे के माहौल से तालमेल नहीं बिठा पाई थी, इसीलिए खाना बनाते समय चूल्हे से आती चिटपिट की आवाजें उसे अपने मन की दुश्चिंताओं और आकांक्षाओं की आवाजें सुनाई देती थी। मानो कौन? सुखिया की पत्नी। जब खाना बनाती थी तो चूल्हा जलाती थी, चूल्हे में लकड़ी डालती थी, जो भी ईंधन डाले तो उसमें से आवाज आती रहती है, चिटपिट चिटपिट आवाज आती। तो उसे लगता था कि ये मेरी दुश्चिंताएं यानी कि जो बुरी चिंताएं होती हैं वो, और मेरी परेशानी आकांक्षाएं जो हम करना चाहते हैं उन सब की आवाजें हैं कि ये इससे चाह रही है कि तुम्हें तुमको ये दुश्चिंता है और ये आकांक्षा है कि मैं ये करना चाहती हूँ, उन सब की आवाजें उस चूल्हे से आती हुई लगती थी। मानो के मन में शारीरिक शोषण का डर, बात ना मानने पर प्रतिकूल व्यवहार से घबराहट थी। तो मानो को एक तरफ डर लगता था कि शारीरिक शोषण भी होता था वहां पर, ठेकेदार लोग करते थे, तो उसका वो डर बना रहता था कभी मेरे साथ ये ना हो। साथ ही शोषण यानी किसी और तरीके से मार पीट गाली गलौज ये सब चीजें ना हो, इसका भी डर उसको बना रहता था कि कहीं भविष्य में इस तरह की कठिनाइयां मेरे सामने ना आए। एक दिन भट्टा मालिक मुख्तार सिंह कहीं बाहर चला गया। तो भट्टा का जो मालिक था, अभी अब ठेकेदार था असगर, उसकी बात नहीं करें, जो भट्टा जिसका भट्टा था वो मालिक मुख्तार सिंह, वो कहीं बाहर चला गया। उसके बदले उसका बेटा आया, उसका बेटा सूबे सिंह भट्टे पर आने लगा। सूबे सिंह ने भट्टे पर आने से भट्टे का माहौल बदल गया। अब भट्टे पे जब वो कार्य करने लगा तो वहां का माहौल बद से बदतर होने लगा। मतलब पहले तो ठीक ही ठाक था, अब बहुत ही बुरा होने लगा था। ठेकेदार असगर उससे डरा डरा रहने लगा था। सूबेदा सूबे सिंह अपनी सेवा टहल कराने के बहाने एक मजदूर महेश की पत्नी किसी का यौन शोषण करने लगा। तो सूबे सिंह ने जो है ना, वहां का एक मजदूर था, उसकी पत्नी किसनी को लिया और उसके साथ यौन शोषण करने लगा।
उसने किसनी को साबुन, कपड़े, ट्रांजिस्टर लाके दिया। वह किसनी को शहर घुमाने भी ले जाता था। तो हर तरीके से खुश करना, उसको जो जो चीजें पसंद थी उसे देता था और शहर घुमाने के लिए भी लेके जाता था। किसनी खुश थी, वह सूबे सिंह के साथ अधिक समय व्यतीत करने लगी थी। अब वो अपने पति के साथ नहीं, सूबे सिंह के साथ ज्यादा समय व्यतीत करने लगी थी। उसके रंग ढंग में परिवर्तन आ चुका था। पहले जहां वो एक मजदूरी करने वाली औरत थी, आज वो जो है भट्टे मालिक के साथ उठती बैठती थी, तो उसके जो रंग ढंग थे वो पूरी तरीके से बदल चुके थे। उसका पति महेश शराब पीने लगा था। उसे देखकर मजदूरों में फुसफुसाहट शुरू हो जाती थी। जब उसकी पत्नी ऐसा कर रही थी तो उसको बहुत तकलीफ थी, तो उसने शराब पीना शुरू कर दिया। जब कभी किसनी या महेश को कोई भी देखता तो उसके बारे में बातें होने लगती, चुप धीरे धीरे फुसफुस करके बात करने लगते। तो ये बात महेश को बहुत चुभती थी, इसीलिए उसका दिन पे दिन जो है शराब पीना बढ़ता ही जा रहा था। मानो और सुखिया खुश थे। अब इधर क्या मानो और सुखिया की बात हुई, वो दोनों खुश थे, अच्छे से कमा रहे थे, सब अच्छे से जीवन व्यतीत हो रहा था, क्योंकि भट्टे पे काम करते हुए उन्होंने कुछ पैसे बचाए थे। भट्टे पर पक्की लाल लाल ईंटों को देखकर मानो खुश थी। वह ज्यादा काम करके ज्यादा रुपए जोड़कर अपना एक पक्का मकान बनाने का सपना देखने लगी थी। अब इन दोनों ने खूब मेहनत करके थोड़े से पैसे कमा लिए, बचा लिए थे। अब वो जो लाल लाल ईंटें बनाती थी उनको देख के उसको भी मन में भी सपना आया कि एक दिन हम भी अपना पक्का घर बनाएंगे। उसको भी ये चीज का बहुत ही सपना देखने लगी कि हम भी थोड़ा पैसा और मेहनत कर लें और कमा लें और खूब अच्छे से हम जो है थोड़ा पैसा जमा लेंगे तो हम मैं भी अपना एक पक्का घर बनाऊंगी। एक दिन किसनी के अस्वस्थ होने पर सूबे सिंह ने ठेकेदार असगर के द्वारा मानो को अपने दफ्तर में बुलाया। अब किसनी बीमार थी तो कोई उसे चाहिए था, तो उसने मानो को बुलवा लिया असगर के जरिए। बुलावे की खबर सुनते ही मानो और सुखिया घबरा गए। अब जैसे ही असगर ने ये बात बताई, मानो और सुखिया घबरा गए, क्योंकि वो जानते थे कि मानो अगर वहां जाएगी तो उसके साथ क्या होगा और अगर वो मना करेगी तो भी उसके साथ में क्या होगा, तो इसलिए वो दोनों ही घबरा गए। सूबे सिंह की नीयत भाप गए। मानो इज्जत की जिंदगी जीना चाहती थी, वो नहीं चाहती थी कि किसी जैसी जिंदगी जिए अपनी इज्जत को बेच के, तो वो ये जीवन नहीं चाहती थी। वो चाहती थी कि वो एक इज्जत भरी जिंदगी जिए। वह किसनी बनना नहीं चाहती थी। उसकी घबराहट देखकर जसदेव मानो के स्थान पर स्वयं सूबे सिंह से मिलने चला गया। तो एक और मजदूर था, वो मजदूर था जसदेव। जब इन, उसको ये चीज पता चली कि मानो को बुलाया गया है, तो वो मानो की जगह खुद चला गया सूबे सिंह से मिलने के लिए। सूबे सिंह ने जसदेव को अपशब्द कहे और लात घूंसों से पिटाई करी। जब उसने देखा कि मानो नहीं आई है, उसकी जगह ये आया है, तो उसको बहुत गुस्सा आया। उसने खूब गाली गलौज करी जसदेव के साथ और खूब पैरों से घूंसों से खूब उसको मारा, खूब उसकी पिटाई करी।
सुखिया और मानो उसे झोपड़ी में ले आए। सुखिया और मानव उसे कहाँ पर लेकर आए? अपनी झोपड़ी। जब इतना मार दिया तो उसको अपनी झोपड़ी में ले आए भाई, उसका मरहम पट्टी करने के लिए। जसदेव ने अपने अपनेपन के कारण मानो उसके लिए रोटी बना ले आई। जसदेव ने अब उसके लिए इतना मार खाई थी, सब कुछ बातें सुनी थी, तो मानो के मन में उसके लिए दया भाव आई, तो मानो उसके लिए रोटी बनाकर लेकर आई। लेकिन ब्राह्मण होने के कारण उसने मानो की बनाई रोटी नहीं खाई। जसदेव ब्राह्मण था, वो दलित थी, तो उसने जो है ना उसकी बनाई रोटी को खाने से मना कर दिया कि मैं नहीं खा सकता। असगर ठेकेदार जसदेव और सुखिया और मानो के चक्कर में ना पड़ने की सलाह देता है। तो असगर जसदेव को क्या बोलता है कि तुम मानो और सुखिया के चक्कर में नहीं पड़ो, नहीं तो तुम्हारे लिए मुसीबतें खड़ी हो जाएंगी। जसदेव का व्यवहार मानो और सुखिया के प्रति बदलता चला जाता है। जसदेव की पिटाई से भट्टा मजदूरों में भय और फैल जाता है। तो अब जब असगर जसदेव को समझाता है कि तुम सुखिया और मानो के चक्कर में नहीं पड़ो, तो जसदेव का जो व्यवहार सुखिया और मानव के लिए पहले था वो धीरे धीरे बदलने लगता है। अब वो उन लोगों की उतनी तरफदारी नहीं करता दोनों की, क्योंकि क्योंकि अगर वो सुखिया और मानो की ज्यादा तरफदारी करता तो सूबे सिंह उसके खिलाफ हो जाता। तो इसलिए उसके बहकावे में, असगर सिंह के बहकावे में जो है वो जसदेव आ जाता है और सुखिया मानो की जो है मदद नहीं करता है। जब जसदेव की इतनी पिटाई होती है तो पूरे भट्टे में सभी को भय लग जाता है कि किसी के साथ भी कभी भी इतनी मार पिटाई हो सकती है, तो सभी वहां पर डरे डरे से रहने लगते हैं। सूबे सिंह की हिदायत पर असगर ठेकेदार सुखिया और मानो को तरह तरह से परेशान करने लगता है। उसने सुखिया के ईंट पातने का सांचा ले लिया और मोरी का काम दे दिया। एक सुबह मानो ने अपनी ईंट पातने की जगह पर सारी ईंट टूटी हुई देखी। वह दहाड़े मारकर रोने लगी। आवाज सुनकर सुखिया वहां आया और टूटी ईंटें देखकर हक्का बक्का रह गया। असगर ठेकेदार ने टूटी ईंटों की मजदूरी देने से साफ इनकार कर दिया। अब क्या हुआ, सूबे सिंह के पास मानो तो गई नहीं थी, अब इसका बदला तो उसे लेना था, तो उसने असगर से बोला कि इन दोनों को खूब अच्छे से परेशान करो। अब परेशान करने का तरीका शुरू हो गया। जहां पर सुखिया काम करता था, पाथने का काम, उनको ईंटों को पाथने का काम, उसकी जगह उसे मोरी का काम दे दिया गया। मतलब जहां पर आग जला के ईंटों को पकाया जाता था, सबसे खतरनाक जगह पे, वो वहां करने लगा। एक दिन मानो जब जहां पहुंची, जहां ईंटें बनाती थी, पातती थी, मिट्टी से वो ईंटें बना बना के रखती थी, देखती तो वहां सारी ईंटें टूटी पड़ी हैं। अब जब ईंटें टूट गई हैं तो उसको पैसे नहीं मिलेंगे, पैसे नहीं मिलेंगे तो उसका पक्का घर नहीं बन पाएगा। ये सोच के वो खूब रोने लगती है, खूब रोती है। और ये रोना सुनकर जो है सुखिया वहां आ जाता है। सुखिया भी देख के हक्का बक्का रह जाता है, परेशान हो जाता है कि इतनी मेहनत से जो ईंटें बनाई गई थी उन सभी को जो है किसी ने तोड़ दिया। अब उन टूटी ईंटों का ठेकेदार तो कोई पैसा देता नहीं, उसने मना कर दिया कि इन टूटी ईंटों का पैसा मैं नहीं दूंगी, तो उनकी मेहनत पूरी बेकार चली जाती है, उनको अपना सपना टूटता दिखाई देता है, तो वो दोनों बहुत ही रोने लगते हैं।
सुखिया सारी सम, बात समझ गया और मानो का हाथ पकड़कर बोला, ये लोग हमारा घर नहीं बनने देंगे। ये लोग भट्टे को छोड़कर khanabadosh की तरह किसी अनजान स्थान की ओर चल पड़े। सुखिया समझ जाता है कि अब ये लोग मुझे परेशान करेंगे क्योंकि तुम उसके पास नहीं गई थी, इसलिए अब हमारा यहाँ पर रहना ठीक नहीं है। हम चाहे जितनी मेहनत कर लें वो हमें यहाँ से कुछ ना कुछ करके हमें परेशान करते रहेंगे। और हमारा जो हमने सपना देखा है हमारा पक्का घर बनने का, जब हम मेहनत नहीं करेंगे, पैसे नहीं कमाएंगे, तो हम वो घर कभी बना ही नहीं पाएंगे, यानी कि हमारा सपना पूरा नहीं हो पाएगा। ये भट्टे लोग, भट्टे के लोग जो हैं हमें हमारा घर नहीं, सप, घर बनाने का सपना पूरा नहीं करने देंगे, ये सोचते हैं जब, तो वो मानो का हाथ पकड़ता है सुखिया और यहाँ से लेके चला जाता है कहीं दूसरी जगह काम की तलाश में, और एक khanabadosh जो जीवन वो लोग जी रहे थे वो शुरू हो जाता है इनका फिर से। तो इस तरीके से इस पार्ट में जो हमारे सामने आया वो मजदूर वर्ग का हो रहा शोषण किस तरीके से सामने आया, खाना अपने खाने की तलाश में एक जगह से दूसरी जगह भटकते मजदूरों की समस्याओं का उजागर किया इस पार्ट ने हमें। तो इस पार्ट में कई चीजें हैं, हमें उस वर्ग के लिए सोचने के लिए मजबूर किया है जो हमेशा ही निग्लेक्टेड रहता है हमारे समाज से। तो समझना चाहिए हमें कि खाना कमा, खाना सभी के लिए ज़रूरी है तो कमाना भी सभी के लिए ज़रूरी है। तो ऐसे लोगों के लिए अगर को परेशान ना करें तो बहुत ही अच्छा होता है और हमें नहीं भी करना चाहिए। तो ये पार्ट यहीं ख़त्म किया है, इसके प्रश्न उत्तर हम जल्द ही अपने नेक्स्ट वीडियो में लेकर आएंगे। Thank you, bye bye.